नमस्का दोस्तों मेरा नाम यानिश्वर है और आपने देखना सुरू कर दिया है खबरों के पीछे रात नौ बजे एक नई कहानी लेकर हम आपके शामने हाजिर होते हैं अप रात की दुनिया की कई कही अनकही कहानियों में से एक कहानी हम आपके साथ साजा करते हैं तो देखिए आज खबरों के पीछे का एपिसोड नमबर 423 है देखिए पिछले कई महिनों से मैं अपने दर्सकों का एक संबाद लगातार सुन रहा हूं पर रहा हूं वे बार बार कह रहे थे सहाब बुद्दिन की कुछ और बाते बताएं शाब बुद्दिन कौन आप सानते हैं शाब बुद्दिन की मौत पिछले साल किन परिसीटियों में हुई यह भी आप सानते हैं शाब बुद्दिन शिवान के पुर्व सानते हैं वे क्या थे यह आप सम ऐसी ऐसी कहानियां शुनाई जो उनके करीबी तक नहीं जानते थे बहुत करीबी तक नहीं जानते थे फिर भी दर्सक दिमान करते रहते हैं और दर्सकों की बात हमें शुननी होती है देखिए शाहबुद्दिन को कहने वाले लोग सिवान के कहा करते थे लौर्ड अफ शिव कुछ लोग शुल्टान और सिवान भी कहा करते थे खैल ये किस्से कहानी अब बंद हो चुके हैं सिवान में नई फिजा है सिवान में शहाबुद्दिन के परिबार की अब कितनी चलती है या तब तैह होगा जब कोई नया लोक्षभा चुनाओ या बिधान सभा चुनाओ हो नेचरल था और वे जाँच की मांग करते रहते हैं शहाबुद्दिन के परिवार में उनकी मौत के बाद सहनाईयां बजी हैं उनकी पतनी हीना शहाब ने जो पारिवारिक जिम्मेबारियां हैं उन्हें शंभाल लिया है उनके बेटे ओशामा शहाब वे भी एक्टिव रह करिशता रहा है सो इसका पिंड अब भी नहीं चूटता है पिछले दिनों शिवान में जब रईष ब्रदस में से एक पर गोलियां चली तब शहाबुद्दीन के बेटे ओशामा सहाब का नाम उसमें लिखाया गया इसके बाद तो हीना शहाब बिलकुल ही बिलक परी थी औ मिदबारी की चर्चा होती है राज़त से तब तब हीना सहाब का नाम शामने आता है लेकिन अब तक टिकट की प्राप्ती नहीं हुई है कहा यह भी जाता है क्यास यह भी लगाए जाता है कि राज़त परिवार से रिस्ता लालू जादब से रिस्ता इसमें थोरी दूरी आ आई की नहीं आई तेजस्फी आदप से दूरी की बात सभी स्विकाटे हैं लेकिन यह तब तैह होगा जब कोई विढ़ान सकथ का चुनाओ और लोग सकता का चुनाओ संपन् होगा देखिए क्यास लगाने वाले काते हैं नितिस कुमार से संबन्द, देखिए नितिस कुमार से शहबुद्द्दीन का तो कभी संबन्द रहा ही नहीं, हमेबसा 36 का रिष्टा रहा, यह सच है कि जब शहबुद्द्दीन की मौथ हुई दिल्मे तो संबीद्ना व्यक्त करने व सब्सक्राश में बैठने वाले विहार के रिजिन कमिश्टर को कहा भी गया था लेकिन यह संभब नहीं हो पाया था लेकिन हीना सहाब से जेडियू का रिष्टा क्या हो सकता है इस बारे में हम कोई टिपनी नहीं करना चाहते हैं यदि हम इतिहास की बात करें तो 2014 के एक उप चुनाव संपन हो रहा था और उस मंज पर लालू यादब भी थे हीना सहाब से गुप्टगू हुई लेकिन उस गुप्टगू को यार करने वाले लोग करते हैं कि नितिस कुमार बहुत सहाज नहीं थे तो देखिए चलिए हम जब हमारे दर्शक का रहें कि कुछ कहानिया और बताएं सहाब दिन की तो देखिए हमने अपनी कहानिया तो बताई हैं आपने खबरों के पीछे के यह पुराने एपिसोद देखे होंगे यह आप आज भी तलासेंगे तो बहुत सारी कहानिया हैं तो आज हमने सोचा कि दूसरों ने जो अनुभब किया है और जो बताय पिहार हैं कई बड़े मीडिया संस्थानों में उन्होंने काम किया है उन्होंने कई पुष्टके भी लिखी है एक पुष्टक उन्होंने लिखे रूल्ड और मिस्कूल्ड इस्टोरी एंडिस्टीनी और पिहार इसमें सहाबुद्दीन का जिकर आता है शहाबुद्दीन का नाम चरम पर था आश्मान पर था और तब ब्लैक एस्कॉर्पियो गारी जो शहाबुद्दीन की पसंद थी संतोस सिंग लिखते हैं कि उन्हें सिवान के पत्रकारों ने बताया था कि सिवान में तब कोई दूसरा ब्लैक एस्कॉर्पियो नहीं चर सकता था क्योंकि शिवान में यह माना जाता था ब्लैक एस्कॉर्पियो मतलब साहिब साहिब मतलब शहाबुद्दीन जिने लॉर्ड अफ शिवान और सुल्तान अफ शिवान भी कहा जाता था तो ये साहबुद्दीन की हनक थी कि शिवान की सरकों पर जब ब्लैक एस्कॉर्पियों का काफिला निकला तो यह माना जाता था कि शाहबुद्दीन का काफिला निकला हुआ है दूसरी बार संतोफ सिंग ने जो बताई है उन्होंने किताब में लिखी है देखिए आप देखते हैं आप खुले स्थानों पर देखते हैं लोग परेशान होते हैं कि दिवारों को लोग गंदा कर देते हैं कैसे गंदा कर देते हैं थूक कर या वहाँ पैशाब कर देते हैं और इसे रोकने को क्या क्या प्रयास नहीं किया जाता है notice चस्पा किया जाता है कारवाई की धंकी दी जाती है डंद की बात की जाती है कुछ नहीं माने इतना पर भी न माने तो भगवान की तस्वीरे लगा दी जाती है संतोव सिंग ने अपनी किताम में एक जगा चिक्र किया है देखी हम उनकी लाइन पहते हैं there was a time when people could not dare to urinate in the direction of Shahabuddin's poster even for a remote distance कहने का आसर यह है यदि हिंदी में समझाएं कि Shahabuddin की तस्वीर Shahabuddin का poster जहां शिवान में लग जाता था जिस दिवार पर लग जाता था उधर दूर से भी कोई पेशाब करने की हिमत नहीं करता था तो Shahabuddin की हनक यह थी Shahabuddin का खौप ऐसा था कि जहां Shahabuddin की poster उधर कोई गंदा कर ही नहीं सकता था खड़े होकर पेशाप कर ही नहीं सकता था तो यह Shahabuddin की धौस थी Shahabuddin की जिंदगी थी नेकिन उने एक और जिक्र किया इस कहानी को मैं भी जानता था सुरेंद्र किशोर बिहार के बहुत ही बड़े पत्रकार हैं इंसाइकलोपीडिया और विहार जनरलिज्म कहा जाता है और कई मीडिया संस्थानों में उन्होंने गाम किया है साल 2003 में वे हिंदुस्तान अकपार पत्ना के हिंदुस्तान अकपार में पलिटिकल एडिटर थे राजन्याटिक संपादक तब पता ने कहां से यह इंटिलिजन्स इंपुट आ गई कि सुरेंद्र किशोर की जान पर खत्रा है वे बहुत शामाने तरीके से जीने बाले है बहुत कम सुविधाओं की चाहत है तो इंटिलिजन्स इंपुट की सुरेंद्र किशोर की जान को खत्रा साहब बुद्दीन से और जैसे ही साहब बुद्दीन का नाम आता समझी सकते हैं लोगों की नहीं दूर जाती थी रोंग टेक खरी हो जाती थी तो सुरेंद्र कीशोर भी परिशान और जब इंटिलिजन्स रिपोर्ट आई इंटिलिजन्स इंपुट मिला तो बिहार पुलिश बालों ने क्या किया रोंगों सुरेंद्र कीशोर को दफ्थर जाना होता था उन्हें दो कारवाइन बाले पुलिश कर्मी देती है गे बोडी गाटे देती है वे बड़े ही असहाज रहते थे कि मैं सीधा साधा विसुद्ध पत्रकार किसी लंद फंद में नहीं इन पुलिश वालों को लेकर कहां जाएं कैसे चले इतनी शुभणाएं भी नहीं लेकिन शरकार की रिपोर्ट तो सुर ने तक पहुंची य रावरी देबी विहार की मंतरी थी वैसे सासन तो लालो यादा भी चला ते खस्वर ये पहुंची सुलेंद किशोर की जानको खत्रस आप अह्ठैं सब्सक्राक्राण ऊंडरावरी दे दीवियर ने इस बात को हैं फुस बात के पास एक टिन शयाथ आप कहां परिशान है आपको किसने बता दिया कि मैं आपको हर्म पहुचाना चाहता हूँ आपको नुक्षान पहुचाना चाहता हूँ या फिर यूँ कहें कि आपकी जान को मुझसे खत्रा है मैंने तो कभी सोचा भी नहीं आप निश्चिंत रहें शाबुदिन कह रहें और साथ हमें यह भी कहा, इस बात का ध्यान रखिए, मेरे बारे में कई तरीके की बाते लोग करते हैं, लेकिन मेरी मानिता इस पस्त है, कि मैं शिवान के बाहर की किसी मसले में इंट्रेस्टिट नहीं होता हूँ, और कोई कुछ भी कहे, मेरा सब कुछ सिवान है, शिवान में ज के बार सुलेंद की शोर भी हलके हो गए थे, मतलब उन्हें लगने लगा था कि सहाब अद्दीन ने कहा दिया, तो अब निश्चिनता है, देखे बिहार को समझना हो, तो एक और किताब है, पत्रकार अरुन सिनहा की, डिबैटल फॉर विहार, डिबैटल फॉर विहार में, देखे उन्होंने, अन्होंने अन्र बहुन्ति, टाइमस उप इंडिया के बड़े पत्रकार रहे बिहार में, रिंच्छिजी के, अपने जमाने के सबसे बड़े पत्रकार थे, उनका एक किस्टा सुनाया है, सहाब अद्दीन के संदर्द के, कि एन्र मुहन्ति एक बार हैं किसी भी वक्त बुला सकते हैं उनके लिए कोई टाइमिंग नहीं थी सब कुछ आजाद था तो एनर मुहंती को जो पटना से सिमान पहुंचे थे शाहबुदिन से मिलना था लेकिन वे परकिरिया के तहत मिलना चाहते थे तो उन्होंने साम को चैते और साम जब जेल में गिंती हो जाती है कैदी अपने बाड में चले जाते हैं तो प्राबधान यह है कि जब ऐसे समय में किसी बिसेश परशिती में कोई मुलाकात किसी कैदी से किसी आगंतु को करानी है तो इसके लिए उस जिले का चिला दिकारी डिस्तिक मजिस्टीट या डिस्तिक जज अनुमती देगा सहाब उद्दिन तो बहुत हाई प्रोफाइल कह दी थे तो एनार मुहंती ने पहले जेल सुपिटेंडन से बात की जो सिवान के जेल सुपिटेंडन थे तो जे जेल सुपिटेंडन ने कहा कि आपको अनुमती लेनी होगी डिस्तिक जज या डिस्तिक मजिसित से अब देखिए आधिकारिक ऑफिशल अनुमती कहां मिलने थी शो एनार मुहंती ने अपने सुत्रों का इस्तेमाल किया अपनी वेवस्था को देखा और अपनी वेवस्था जैसे ही उन्होंने सहाब बुद्दीन से मिलने के लिए की उन्हें बुला बाह गया एनार मुहंती को कोट करते हुए अरुन जिना ने लिखा है रात नौ बजे हुए पहुँचे शिवान जेल के भीतर शिवान के जेल के भीतर जो जेल सुपरेटेंडन का कारियाले था वह और शहाब बुद्दीन मौझूद कैसे थे इस बात को भी समझी शहाब बुद्दीन उसी जेल सुपरेटेंडन की कुर्सी पर मौझूद थे जिसने स्वान को शाबुद्दीन से मुलाकात कराने से एनार मुहंती को मना कर दिया था शहाब ुदीन ने कर दी लेकिन जेल के भीतर जेल सुपिटेंडन की कुर्सी पर एनार मुहंती ने देखा कि वहां सिर्फ शाहबुद्दीन ही मौजूद नहीं है उनके सैक्रो समर्थक बनी संख्या में वहां मौजूद है और सभी जमीन पर बैठ है शाहबुद्दीन अपनी बाते का रहे हैं सभी सुन रह फा था जो एनार मुहंती से मिलाने के लिए नियम कानून की बात कर रहा था इतना ही नहीं एनार मुहंती ने यह भी बताया कि जब वे मुलाकात के बाद जाने लगे तो सहाब الدین जेल के बाहर आये वहाँ तक आये जहां एनार महंती की गारी खड़ी थी वहाँ उन्होंने उन्ने शीओ आफ किया तो देखिए ये एनार महंती की बाद अब लेकिए सहाब الدین बाचीत में कैसे थे जब मूड ठीक होता था तो देखिए यह संतोस सिंही ने कहा है कि 2006 की बात है संतोस सिंह काते है तब मैं तेलिग्राप में था मैंने किसी सलसले में शहाबुदीन को फोन किया शहाबुदीन के पास फोन तो होता ही था शहाबुदीन ने मेरी आवाज सुनने के बाद नमस्ते किया मुझे कुछ सबाल पूछने थे लेकिन मैं कोई सबाल पूछ पाता इसके पहले शहाबुद्दीन ने चर्चा सुरू कर दी रामायन की, महाभारत की, कुरान की, गीता की और चर्चा करने लगे इन धाल्मी गंतों में कर्म के बारे में क्या कहा गया है देखिए, शहाबुद्दीन के बारे में यह सब कोई जानते हैं कि वह वक्त जितना कुरान पहते थी, उतना ही गीता भी पहते थे और संतों सिंग करते, 21 मिन्तों तक बाचित में शहाबुद्दीन सिर्फ रामायन, महाभारत, कुरान और गीता की ही चर्चा करते रहे, मैं बस सुनता रहा और 21 मिन्तों के बाद में भूली गया कि मुझे और क्या पूछना था इसलिए यह बाचित नमस्ते पर सुरू हुई बाचित के बीच में महाभारत, रामायन, कुरान गीता की चर्चा हुई और फिर असली सवाल का जवाब लिए बिना नमस्ते पर खत्म हो गई देखिए, जो किताब है डबैटल फर विहार अरुन सिना की, उसमें साल 2000 का भी जिक्र है देखिए साल 2000 में विहार बिदान सभा का चुनाव संपन हुआ था 1995 में लालू यादब सबसे बरी बहुमत के साथ बिहार में काबिज हुए थे लेकिन 2000 में जब बिहार बिदान सभा का चुनाव संपन हुआ नतीजे आए तो किसी भी पार्टी को इसपस्ट बहुमत नहीं मिलाता है और जब इसपस्ट बहुमत नहीं मिला तो कई निर्दलिये बिढायकों के समर्थन से नितीज कुमार ने मुख्यमंत्री पद की सपत ले ली थी राज जपाल के बुलाबे पर इसका बिरोध लालू यादब कर रहे थे लेकिन नितीज कुमार को समर्थन देने बालों में आप जान कर हैरत करेंगे शुरजभान सिंह, शुनील पांडे, राज अंतिबारी जैसे बाहुबली भी थे तो नितीज कुमार ने सपत ले ली थी लेकिन लालू यादब भी इस बात पर अडिक थे कि नितीज कुमार की शरका चलने नहीं देनी है अभी बिहार बिरान सभा में बहुमत सिद्ध किया जाना था राज जिपाल ने समय दे दिया था लेकिन बहुमत का जुगार नहीं हो रहा था लालू यादब बरे खिला ली था रे जिस कॉंग्रेस के खिलाप वे लर रहे थे अब लालू यादब की शरकार मतबराबरी डेवी की शरकार बगएर कॉंग्रेस बिधायकों के समत्थन से नहीं बन सकती थी तो लालू यादब ने दिल्ली बात कर ली लेकिन परदेश नितुत लालू यादब के साथ सरकार बनाने को रासी नहीं था ऐसे में लालू यादब ने कॉंग्रेस बिढायकों को अपने कबसे में कर लिया क्योंकि आला कमान की हरी जंडी मिल गई थे बीजेपी को, जेडियू को, निटीश कुमार को किसी भी कीमत पो रोका जाना था लेकिन परिसीतिया ऐसी बन रही थे कि कॉंग्रेस के जो बिढायक थे, उनमें से कई निटीश कुमार के खेमे में भाग सकते थे अब भागने बाले बिढायकों को रोका कैसे जाए आप तो देखिए, 2022 में जब हम कहानिया सुना रहे हैं तो लोग क्या करते हैं, एक परदेश से कहीं दूर परदेश में लेकर चले जाते हैं किसी रिसॉर्ट में, किसी होटल में बिढायकों को बंदी कर देते हैं और बिढायकों की बात छोड़िये, अब तो जिला परिसब में और नगर निगम के चुनावों में हम यह रिवास दिखते हैं खैर, तो लालू परशाद अपने बंग के बारे में जान देते हैं और लालू परशाद को भरोशा था शाह बुतीन पर तो कॉंग्रेस के जितने बिढायक थे, पटना के पाटली पुत्र होटल में बंद कर दिये गए और उनकी सुरक्षा की जवाब देही दी गई शाह बुत्दिन को देखिए, डिबैटल फ़र विहार में एक पत्रकार के हवाले से लिखा गया है जो श्रसंदीर थे, कि वे पाटली पुत्र होटल पहुँचे, पत्रकार थे, शाह बुद्दिन भी जानते थे इसलिए वहाँ कोई परिशानी नहीं हुई पहुचने में, वहाँ उन्होंने देखा कि शाह बुद्दिन बनियान और लुंगी में ही आराम से जम्य हुए है उनके साथ उनके पहलवान हैं, हतियार हैं, शाह बुद्दिन ने स्वेम भी हतियार रखा है जब पत्रकान ने पूछा कि आप यहां ऐसे क्या कर रहे हैं, तो शाह बुद्दिन ने कहा किशी भी कीमत पर नितीश कुमार को मुख्यमंती बने रहने से रोकना है इसके लिए हम कुछ भी करेंगे पत्रकान ने देखा कि जो वहां कॉंग्रेस बिढायक बंद थे, उनमें कई आदिवासी बिढायक भी थे, तब बिहार का बटबारा नहीं हुआ था तो उनमें से कई विढायक इधर उधर होना चाहते थे, निकलना चाहते थे, लेकिन जैसे ही कोई मुम्मिंट हो, शाहबुद्दीन के समथक और शाहबुद्दीन उन्हें समझा दिया करते, यदि आगे से ऐसी कोई भूल की, तो समझ लेना उनके हाथियार बन दस्ते के लोग हाथियार तो लारा ही रहे थे, परिणाम यह निकला, कि नितीश कुमार बहुमत साबित नहीं कर पाए, उस पत्रकार नहीं यह भी कहा, कि हमने पाटली पुत्र होटल में जो दीखा था, उस बारे में जाकर, मुक्रमंती पद की सपत लि लेकिन उन्होंने इस मसले को बहुत गंबीरता से नहीं लिया, वे बोले कि मुझे पता है, और मैंने इस बिसाय को देखने के लिए शरी राय, जो बीजेपी के नेता, अभी आपको पता है, जारखन के भी रायक हैं, जारखन के मुख्यमंती रगुवर दाश को उन्होंने जमसेटपूर में चुना हो रहा है था, बिहार में भी चारा घोटाले का भंडा फोर करने वालों में शरी राय का बरा नाम रहा है, तो निटीश कुमार ने कहा कि हम इस मसले को शरी राय पर छो रहे हैं, प्रिनाम यह हुआ कि कॉंग्रेस बिधायक लालू यादब के साथ रहे, निटीश कुमार बिहार बिधान सबा में अपना वहमत सावित नहीं कर पाए, और शहाब बुद्दीन की घेरा बंदी के कारण कॉंग्रेस बिधायकों के समथन से बिहार में दोहजार में फिर से राबरी देवी की शर्कार बन गई, तो लालू यादब की सत्ता को ब कहानिया, बीच-बीच में कई कहानिया लोग मुझे सुनाते रहते हैं, बताते रहते हैं, तो हमारे दर्सक कहते हैं, बीच-बीच में मुझे ख्याल आता है कि जब दर्सक कह रहे हैं, तो उनकी बातों को सुनना चाहिए, तो आज हमने शहाब उद्दीन की कुछ और कहानि चोटी-चोटी कहानियों को जोड़कर एक बड़ी कहानी शुना दी तो आप देखके लिए खबरों के पीछे को यदि अब तक आप हमारे यूटूब चैनल खबरों के पीछे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजेगा और एडियस वीडियो को आप पेश्बुक पेज के मादियम से देखरें तो पेज को लाइक किजिए तूटर पर भी हमें फॉलो किजिए साथ में हम यह भी कहाना चाहते हैं क सब्सक्राइब करें आपकी पाचान को हम तब तक गोपनी रखते हैं जब तक आपसे अनुमती नप्राप कर लें तो आज के लिए इतना ही हमें दीजी जाज़त मिलते हैं एक नई कहानी के साथ बहुत जल बहुत बहुत धन्यवाद